हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है हमारे चैनल पे और आज के वीडियो में हम बात करेंगे how to watch Marvel movies in order phase one to phase six. पुरानी यानी 2008 से लेके 2028 तक आने वाली जितनी भी Marvel movies है उन सारी मूवीज की लिस्ट एक ही वीडियो में बना सकूं, यही सोच के ये वीडियो मैं बना रहा हूं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे फर्स्ट टाइम चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि आप लोगों को पता है कि इतना बड़ा और रिसर्च करके वीडियो बनाने के लिए कितना ज्यादा मेहनत लगता है। तो चलिए बिना समय गवाए शुरू करते हैं हमारा आज का Marvel Cinematic Universe का Phase 1 टू Phase 6 का वीडियो। तो चलिए बढ़ते हैं MCU के Phase 1 की सबसे पहली मूवी की तरफ।
तो गाइज Marvel Cinematic Universe की सबसे पहले फिल्म थी आयरन मैन, जो रिलीज हुई थी 2 मई 2008 को। और इस फिल्म ने रॉबर्ट डाउनी जूनियर इस एक्टर को पूरा वर्ल्ड में फेम दे दिया था, वरना इस फिल्म के पहले रॉबर्ट डाउनी जूनियर को अमेरिका के बाहर कोई इतना जानता नहीं था। कुछ होंगे गिने चुने जो हॉलीवुड फैंस होते हैं, जो हॉलीवुड की हर फिल्में देखते हैं, उन लोग जानते होंगे, लेकिन एक जनरल लेवल पे जो जितना पॉपुलर आज रॉबर्ट डाउनी जूनियर है वो नहीं था। और ये फिल्म हालांकि मार्वल्स ने भी एक रिस्क लेके बनाई थी, क्योंकि स्पाइडरमैन के अलावा कोई भी सुपर हीरो की फिल्म marvel की इतनी बड़े लेवल पे हिट नहीं हुई थी, तो इसलिए उन्होंने आयरन मैन और द इनक्रेडिबल हल्क ये दो साथ ही साथ फिल्में बन रही थी। हालांकि रिलीज पहले आयरन मैन हुई, सेकेंड नंबर पे रिलीज हुई द इनक्रेडिबल हल्क। लेकिन रुको गाइस, द इनक्रेडिबल हल्क देखने से पहले मैं आपको सलाह दूंगा आप पहले 2003 में रिलीज हुई हल्क फिल्म देखिए। हालांकि ये इस सिनेमैटिक यूनिवर्स का हिस्सा नहीं है, लेकिन जब आप द इनक्रेडिबल हल्क देखना स्टार्ट करोगे तो उसके स्टार्टिंग में आपको कुछ फ्लैशबैक्स दिखाया है, नाम जब गिरते तब, तो आपको लगता है कि यही कुछ हिस्सा आगे कहानी में होने वाला है, लेकिन हालांकि ऐसा कुछ होता नहीं है। उसमें डायरेक्ट दिखाया है कि हल्क जो है वो ऑलरेडी हल्क बन चुका है और फिर उसके आगे के कुछ कॉन्सिक्वेंसेस उस फिल्म में दिखाए गए। लेकिन अगर आपको वो एग्जैक्टली हल्क कैसा बनता है, जैसे हल्क फिल्म में भी एक साइंटिस्ट रहता है और फिर वहां से वो कैसे सुपर हीरो हल्क बन जाता है, उसकी पूरी कहानी आपको हल्क में देखने मिलेगी। उसके बाद आप थर्ड नंबर पे इनक्रेडिबल हल्क को देखिए। इनक्रेडिबल हल्क के बाद रिलीज हुई थी आयरन मैन 2। तो आयरन मैन के एंड में जहां पे आयरन मैन रिवील करता है कि हाँ मैं ही आयरन मैन हूँ, उसके बाद आयरन मैन का जो एक दुश्मन रहता है वो उसको मारने के लिए आता है और फिर उनके बीच में लड़ाई होती है और उसके बीच क्या-क्या होता है वो आपको देखना है, तो आप आयरन मैन 2 देखिए। उसके बाद रिलीज हुई थी थॉर की पहली फिल्म, 6 मई 2011 को ये फिल्म रिलीज हुई थी। हालांकि ये फिल्म जब रिलीज हुई थी तो इसको इतना अप्रिशिएट नहीं किया गया था। हालांकि ये फिल्म आने वाली एवेंजर्स सीरीज का एक बहुत बड़ा बेस बनने वाली थी, क्योंकि इसमें हमको लोकी और थॉर, ये जो दो मेन कैरेक्टर्स है जो आके पूरे यूनिवर्स में बहुत ज़्यादा हंगामा मचाते हैं, उन दोनों का आपको इंट्रोडक्शन इस फिल्म में मिलेगा। उसके बाद सीक्वेंस में आती है Captain America the first Avenger. के नाम में ही है कि ये हालांकि पहला एवेंजर था। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पे अमेरिका ने एक सुपर सोल्जर बनाने का एक प्रोग्राम बनाया था और उस सुपर सोल्जर को क्रिएट करते वक्त कैप्टन अमेरिका को बनाया गया था। इसके बाद आई मार्वल्स की सबसे best film Marvels the Avengers. तो मतलब ये पहली बार ऐसा था कि भाई सुपर हीरो की इंडिविजुअल फिल्में हर बार बनती आ रही है, लेकिन marvel द avengers की खासियत ही ये थी कि एक ही फिल्म में एक ऐसी कहानी बुनी गई जिसमें आयरन मैन, हल्क और, और कैप्टन अमेरिका जैसे चार चार सुपर हीरोज को एक फिल्म में लाया गया। भाई लोगों को देख के मजा आ गया। आज भी ये one of the best Marvel film मानी जाती है।
तो यहीं पे द avengers के ग्रैंड फिनाले के साथ खत्म होता है हमारा Marvel Cinematic Universe का Phase 1, और इसके बाद शुरुआत होती है MCU के Phase 2 की। और MCU के Phase 2 की स्टार्ट भी आयरन मैन की एक इंडिविजुअल फिल्म से हुई थी। उस फिल्म का नाम था आयरन मैन 3।
तो इसमें ऑब्वियस है कि avengers के बाद कई सारी चीज़ें हैं जो बदल जाती है, मतलब आयरन मैन की लाइफ में, तो उसके कुछ कॉन्सिक्वेंसेस आपको इस फिल्म में देखने मिलेंगे। और सच बता रहा हूँ कि ये भी आयरन मैन 1 के बाद आयरन मैन की बेस्ट फिल्म थी। इसके बाद आती है थॉर द डार्क वर्ल्ड। अभी थॉर द डार्क वर्ल्ड के साथ भी यही हुआ था जो थॉर के साथ हुआ था, लोगों को पसंद नहीं आई थी बेसिकली ये फिल्म, क्योंकि सच में आप भी जब ये फिल्म देखो थोड़ी सी आपको बोरियत लगी, लेकिन avengers का वो एक्शन सीक्वेंस और इतना पूरा स्टोरी का एक इम्पैक्ट लेके अगर आप ये फिल्म देखने जाओगे तो थोड़ी आपको ये डिसअपॉइंटेड करती है। लेकिन फिर भी अगर आपको और की यूनिवर्स को समझना है तो ये फिल्म बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आती है Captain America the Winter Soldier. तो यहाँ पे, अ, हालांकि कैप्टन अमेरिका जो है वो आपको पता ही चल गया है कि अब ये सारे सुपर हीरो जो है वो निक फ्यूरी के अंडर एक शील्ड नाम की जो ऑर्गेनाइजेशन रहती है उसके लिए काम कर रहे थे। तो इसमें कई सारे ऐसे ट्विस्ट एंड टर्न्स आपको देखने को मिलेंगे। और वाकई में मैं कहूँगा कि कैप्टन अमेरिका का स्टैंडर्ड जो है वो फर्स्ट एवेंजर से विंटर सोल्जर के लिए बहुत ज्यादा बढ़ गया। उसके बाद आई गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी। तो गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी एक थोड़ी सी स्टार वॉर्स जैसी फिल्म थी, मतलब एग्जैक्टली स्टार वॉर्स जैसी नहीं, क्योंकि इसमें क्या होता है ये लोग प्लैनेट्स में ही पूरा घूमते रहते हैं। और आप क्रिस प्रैट को देखोगे तो क्या ही एक्टिंग की है, बढ़िया फिल्म थी गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी की। इसके बाद आई avengers की second film Avengers Age of Ultron. Avengers Age of Ultron में भी ऐसे दो कैरेक्टर्स इंट्रोड्यूस किए गए जो पूरी सीरीज में आगे चलते हैं। तो उसमें कि वांडा जो है, जिसका आपने जिक्र अभी सुना होगा बहुत सारी फिल्मों में, तो उसकी स्टार्टिंग इस फिल्म से हुई थी। इसके बाद आती है एंटमैन। अगर आपने मक्खी फिल्म देखी है तो उसके बाद अगर कोई मतलब मक्खी के टाइप की ऐसी अच्छी फिल्म लगी होगी तो एंटमैन है, क्योंकि इसकी बहुत हद तक जो कंसेप्ट है वो सिमिलर है, मतलब कंसेप्ट जस्ट, स्टोरी की बात नहीं कर रहा हूँ कि यहाँ पे वो छोटा सा एक एंट जैसा, मतलब जैसे वो मक्खी, छोटी सी मक्खी रहती है, वैसे वो छोटा सा एंटमैन बन के इतनी सारी करतूतें करता है। तो मतलब एक फैंटेसी फिल्म भी थी, सुपर हीरो फिल्म भी थी, तो ये भी बहुत मज़ेदार फिल्म थी, कॉमेडी थी, एक्शन थी, हर चीज़ इसमें मसाला भरा हुआ था।
और एंटमैन के बाद यहाँ पे खत्म होता है हमारा Marvel Cinematic Universe का फेज टू। अब इसके बाद शुरू होने वाला है Marvel Cinematic Universe का फेज थ्री। और MCU के फेज थ्री की जो सबसे पहली मूवी थी वो पर्सनली मेरी सबसे फेवरेट मूवी थी। इस मूवी का नाम था कैप्टन अमेरिका सिविल वॉर।
दोस्तों मैं सच बता रहा हूं, मेरे को ये फिल्म का नाम कैप्टन अमेरिका क्यों रखा गया यह आज तक नहीं समझ आया, क्योंकि अगर ये फिल्म है ना, ये एक ऐसी फिल्म है, ये अगर आपने मिस की ना तो मैं कहूंगा कि avengers की आपने सबसे बड़ी फिल्म मिस कर दी। इसमें हालांकि कोई विलन नहीं होता है, मतलब विलन होता है कहानी में, ऐसा नहीं कि विलन नहीं होता है, बट इसमें लिटरली हमारे जो सारे सुपर हीरोज है वो दो साइड हो जाते हैं। ये जो एवेंजर का जो प्रोग्राम है इसको बंद करने का फैसला लिया जाता है, तो आधे avengers चले जाते ये साइड, आधे avengers चले जाते ये साइड। मतलब आधे avengers बोलते हैं कि नहीं बंद करना है, आधे avengers बोलते हैं बंद होना चाहिए। तो मतलब इसके ऊपर जो लड़ाई है वो इतनी इंटरेस्टिंग लगी, मतलब मैं सच बता रहा हूँ, मैंने बैटमैन वर्सेस सुपरमैन से बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशन लगाए थे जो मेरे बिल्कुल पूरे नहीं हो पाए, जो इस फिल्म ने पूरे किए। और इसका नाम कैप्टन अमेरिका क्यों रखा था मेरे को समझ नहीं आया, क्योंकि इस फिल्म में हर वो हीरो है जो पुरानी फिल्म में आया था। उसके बाद आई डॉक्टर स्ट्रेंज। डॉक्टर स्ट्रेंज एक ऐसे डॉक्टर की कहानी है जो कोई भी सर्जरी बहुत आसानी से कर सकता है। उसका एक एक्सीडेंट हो जाता है और उसके पूरे के पूरे हाथ जो है वो फ्रैक्चर हो जाता है, वो हाथ में ढंग से पेन नहीं पकड़ पाता है। फिर वो अपने हाथों को सही करने के लिए एक जर्नी के लिए निकल जाता है और उसके ऊपर पूरी ये फिल्म है। उसके बाद आई थी गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी 2। तो यहाँ पे सीधा सीधा बात है कि जो गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी में दिखाया था उसकी जो कहानी है उसको इन्होंने आगे चलाया है गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी 2 में। और इसके बाद आई थी सबसे बेस्ट फिल्म स्पाइडरमैन होमकमिंग। तो भाई स्पाइडरमैन एक ऐसी सीरीज रह चुकी है कि इसकी जब भी कोई फिल्म आई है वो सुपर डुपर हिट हुई है। और ये स्पाइडरमैन एक अलग तरीके का स्पाइडरमैन लोगों को दिखाया गया था। हालांकि अगर आप सीक्वेंस वाइज जाओगे तो तीन अब तक सीरीज, ये तीसरी सीरीज आप बोल सकते हो स्पाइडरमैन की, क्योंकि एक पहला था 2002 में आया हुआ स्पाइडरमैन, उसकी मैं आगे आपके साथ बात करूंगा। और उसके बाद एक बनाई थी 2011 या 12 में अमेजिंग स्पाइडरमैन, और उसके बाद बना था होम कमिंग। अब ये होम कमिंग जब मैं देखने गया तो मेरे दिमाग में एक ख्याल आया, अमेजिंग स्पाइडरमैन का जो सेकंड पार्ट था उसको ऐसे बीच में ही छोड़ दिया गया था। तो मुझे ये नहीं समझ आया कि ये लोग उसी फिल्म को कंटिन्यू क्यों नहीं किए, उन्होंने ये फिल्म क्यों बनाई। अभी इसका एग्जैक्ट आंसर आपको फिर वीडियो में आगे मिलेगा। आयरन मैन जो है वो इसको मेंटोर बन के इसको गाइड करने की कोशिश करता है और वो सब है, इसमें आपको आयरन मैन को भी देखने को मिलेगा। इसके बाद आई थॉर रैग्नारोक। और गाइस ये एक फिल्म थी जिसने थॉर को एक अलग लेवल पे लेके गया, क्योंकि थॉर रैग्नारोक जब रिलीज हुई तो किसी ने नहीं बोला कि ये मार्वल्स यूनिवर्स की बेकार फिल्म है, क्योंकि ये one of the best film है अगर आप भी देखोगे। और इसमें लिटरली पूरा थॉर का अवतार ही चेंज कर दिया, उसके लंबे बाल हटा दिए, उसको स्टाइलिश लुक दे दिया, यहाँ तक कि यहाँ पे आप लोकी के कैरेक्टर को देखोगे तो आपको थोड़ी सी सिंपैथी आएगी और कई सारे ऐसे कॉमिक सीन्स इसमें डाले हुए कि देख देख के हंसी छूट जाती है। और एंड में जो फाइट दिखा है वो तो ऑसम थी। फिर उसके बाद आई ब्लैक पैंथर, कई वजहों से इंपॉर्टेंट रहती है। सबसे पहला रीजन ये है, ये पहली मार्वल्स की बोलो, सुपर हीरो की बोलो, ऐसी फिल्म है जो ऑस्कर नॉमिनेट हुई, बेस्ट फिल्म कैटेगरी के लिए नॉमिनेटेड हुई। सेकेंड थिंग, ये ऐसी फिल्म थी जिसमें ज़्यादातर ब्लैक लोगों को दिखाया गया है और उसके बावजूद ये एक बहुत बड़ी हिट फिल्म हुई। मतलब आज जितनी भी ब्लैक लोगों के ऊपर, ब्लैक लोगों के ऊपर यानी जिसमें ज़्यादातर ब्लैक लोग हैं उनका कल्चर दिखाया गया, ऐसी कोई फिल्म में सबसे ज़्यादा बिजनेस करने वाली ये फिल्म है। खैर उसके बाद आई avengers इन्फिनिटी वॉर। भाई avengers इन्फिनिटी वॉर एक ऐसी फिल्म थी, इसका क्लाइमेक्स इतना हिला देने वाला था, मतलब सही बता रहा हूँ गाइस, अब तक मैंने इतनी सारी avengers की बोलो या सुपर हीरो की फिल्में देखी, लेकिन जैसा एंड avengers इन्फिनिटी वॉर का था ऐसा किसी फिल्म का नहीं देखा। और अगर आपने अभी तक इन्फिनिटी वॉर नहीं देखी तो मैं आपको बताऊँ एंड, ऐसा तो हो नहीं सकता। बाकी ये फिल्म और इस फिल्म की वजह से थैनोस का जो इम्पैक्ट पूरी दुनिया पे छाया, थैनोस की जो क्रूरता इसमें दिखाई है और उसकी जो पावर दिखाई है भाई वो सही में खतरनाक थी। और उसके बाद फिल्म आई Ant Man and the Wasp. मतलब इसमें ऐसा दिखाया है कि Ant Man and the Wasp की जो कहानी है वो ऐसे समय में चल रही थी, क्योंकि देखो avengers इन्फिनिटी वॉर में आपको एंट मैन नहीं दिखेगा, तो वहां पे आपको एंट मैन नहीं दिखेगा तो आप थोड़ा सोच में मजबूर हो जाओगे कि भाई इसमें एंट मैन क्यों नहीं दिखा, क्योंकि ऑलरेडी उस वक्त एंट मैन किसी और परेशानी से उलझ रहा होता है और उस परेशानी में उलझते उलझते वो कहीं चला जाता है। अब वो कहा जाता है, क्या होता है उसके साथ, वो आप एंटमैन एंड द वॉस्प देखो, आपको समझ आ जाएगा। और फिर उसका कनेक्शन आगे avengers एंड गेम में रखा हुआ है। इसके बाद आई कैप्टन marvel. तो मुझे तो लगा था इन्फिनिटी वॉर के बाद ये एंटमैन और कैप्टन marvel आएगी, मुझे पता ही नहीं था। उसके बाद मुझे लगा था डायरेक्ट एंड गेम आएगी, लेकिन जैसे ही एंटमैन का एंड गेम में बहुत बड़ा एक रोल है, वैसे ही कैप्टन marvel का भी बहुत बड़ा रोल होने वाला था एंड गेम में, तो इसलिए कैप्टन marvel की फिल्म जस्ट एंड गेम के पहले इन्होंने रिलीज की। और उसके बाद आई avengers एंड गेम। avengers की अब तक की या Marvel Cinematic Universe की अब तक की सबसे बड़ी हिट फिल्म है ये। लेकिन इस फिल्म को लेके लोगों का जो रिएक्शन था वो थोड़ा मिला जुला था, क्योंकि लोगों को एक्सपेक्टेड था जब इन्फिनिटी वॉर देख के इंतजार कर रहे थे इस फिल्म का, तो उनको एक्सपेक्टेड था उतनी बड़ी एक्शन पैक्ड ये फिल्म होगी। लेकिन एंड गेम का ऐसा होता है, इंटरवल तक का हिस्सा ऐसा लगता है आपको कि उसमें कुछ एक्शन है ही नहीं, उसमें बिल्कुल भी एक्शन ना होने की वजह से बहुत सारे लोगों को, मतलब मेरे को पर्सनली ये फिल्म इंटरवल तक बहुत बोर की। और स्पेसिफिकली इसका जो क्लाइमैक्स का सीन है, क्लाइमैक्स में जो थैनोस और थैनोस के साथ वाली जो फाइट दिखाई है वो एकदम ऑसम थी, उसमें कोई कमी नहीं थी। और उसके बाद कुछ टाइम ट्रैवल के कुछ चीज़ें बताई गई है, कुछ चीज़ें हैं जो आप इंटरनेट पर ढूंढोगे तो आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे एंड गेम पे एक देखा जाए ना तो एक पूरा जो मतलब फिल्मों का यूनिवर्स था वो एक तरह से समाप्त हो गया था, क्योंकि इसके बाद इन्होंने कैरेक्टर्स को जोड़ने वाली कोई फिल्म का ना अभी कोई अनाउंसमेंट किया हुआ है और ना कोई फिल्म आई इतने दिन तक। अभी इसके बाद आई स्पाइडरमैन की फार फ्रॉम होम। तो कुछ ऐसी चीज़ें होती है जिस वजह से स्पाइडरमैन के ऊपर ज़्यादा जिम्मेदारी आती है और फिर उसके चलते कुछ चीज़ें होती है और वो आपको फार फ्रॉम होम में देखने को मिलेगी। और मेरे हिसाब से पर्सनली मेरे को होम कमिंग से ज़्यादा इंटरेस्टिंग ये लगी क्योंकि इसमें जिस तरीके से उसका कैरेक्टर को मैच्योर्ड बनाया गया है वो बहुत अच्छा लगता है।
और यहाँ पे स्पाइडरमैन फार फ्रॉम होम के साथ खत्म होता है हमारा Marvel Cinematic Universe का सबसे पॉपुलर फेज, फेज 3। और इसके बाद शुरू होने जा रहा है Marvel Cinematic Universe का फेज 4। और Marvel Cinematic Universe phase 4 की सबसे पहली मूवी आती है ब्लैक विडो।
अभी हालांकि ब्लैक विडो जो है ये यूनिवर्स में कहीं कनेक्ट नहीं होती क्योंकि ये ब्लैक विडो का प्रीक्वल है। मतलब ब्लैक विडो जैसे आयरन मैन की फर्स्ट फिल्म कैसे आयरन मैन बना, वैसे ब्लैक विडो ब्लैक विडो कैसे बनी उसके ऊपर पूरी ये कहानी है। उसके बाद आई Shang Chi and the legend of the ten rings 3 सितंबर 2021 को। और यहाँ पे बिल्कुल ही एक नए कैरेक्टर्स, नई कहानी इंट्रोड्यूस की गई है। अभी इसका आने वाली मार्वल्स फिल्म के साथ क्या कनेक्शन है, कैसे जोड़ा जाएगा, उसका कोई अंदाज़ा मुझे अभी तक नहीं है, शायद आगे जाके फिल्मों में हमें पता चलेगा। इसके बाद आई 5 नवंबर 2021 को इटर्नल्स। अभी इटर्नल्स एक ऐसी सुपर हीरो की फौज है। इटर्नल कोई एक बंदे के ऊपर फिल्म नहीं, जैसे शैंगची जो है वो एक बंदे की कहानी है, लेकिन इटर्नल्स जो है वो पूरी एक ग्रुप की कहानी है। एक ग्रुप मतलब हमारे यूनिवर्स में एग्जिस्ट करता है। एक दूसरा विलेनियस ग्रुप है डेविएंट्स करके, उनके साथ फाइट करने के लिए धरती पे आया हुआ है। थैनोस जब दुनिया को नष्ट कर रहा था उस वक्त इटर्नल्स कहाँ थे? तो इटर्नल्स की थियरी ऐसी है, धरती पे क्या चल रहा है उससे उनको कोई लेना देना नहीं है। इनको सिर्फ एक ही मिशन पे भेजा गया है कि जो डेविएंट्स है, जो एक विलनियस ग्रुप है, उनसे सिर्फ इनको सामना करना है कि उनसे धरती को कोई नुकसान ना पहुंचे, बाकी धरती पर कुछ भी हो रहा है उससे उनको कोई लेना देना नहीं है। तो ये बिल्कुल ही एक अलग कंसेप्ट पे फिल्म थी, कुछ लोगों को ये पसंद आई थी, कुछ लोगों को नहीं आई थी। तो इसके बाद आई थी 17 दिसंबर 2021 में स्पाइडरमैन नो वे होम। एक ऐसी फिल्म है, ये फिल्म अगर आप इटर्नल्स के बाद तुरंत देखने की कोशिश करोगे तो आप इस फिल्म का बहुत अहम हिस्सा मिस कर दोगे। अभी इसके पीछे का रीजन क्या है ये मैं बताता हूँ, क्योंकि नो वे होम का अगर आपने ट्रेलर देखा होगा तो ट्रेलर में आपको साफ-साफ दिख रहा है कि पुराने फिल्म्स के कुछ विलन्स दिखाए हैं। तो अगर आपने वो पुरानी फिल्में नहीं देखी और डायरेक्टली आप नो वे होम पे कूद गए तो आपको ये फिल्म देखने में मजा नहीं आएगा। तो खैर इस फिल्म की बात करने से पहले हम बात करते हैं, आप सीक्वेंस वाइज अभी आप देख ही रहे हो तो स्पाइडरमैन की ओरिजिनल फिल्म जो 2002 में रिलीज हुई थी सबसे पहले वो देखिए। इसमें टॉबी मैगवायर ने पीटर पार्कर का रोल किया हुआ है। इस फिल्म को टेक्नोलॉजिकली आप देखोगे तो बहुत आपको अच्छी लगेगी। आज भी 2002 की फिल्म, मतलब 20 साल पुरानी फिल्म होके भी आपको ऐसा लगेगा नहीं कि ये 20 साल पुरानी फिल्म है। इसमें एक्चुअली तीन दोस्तों की कहानी है, मतलब मैरी जेन, पीटर पार्कर और इनका एक दोस्त रहता है हैरी। इन तीनों की कहानी है और इनका एक तरह से लव ट्रायंगल भी रहा है।
तो ये पहली फिल्म थी। इसके बाद आई थी 2004 में स्पाइडरमैन 2। तो स्पाइडरमैन 1 में कुछ चीज़ें हो जाती है, कॉन्सिक्वेंसेस हो जाते हैं, उसके वजह से उसका दोस्त हैरी और पीटर पार्कर, इसमें कुछ दुश्मनी हो जाती है और उसके कुछ नतीजे हमको स्पाइडरमैन 2 में देखने को मिलते हैं। और स्पाइडरमैन 2 में जो आपने ट्रेलर में देखा था डॉक्टर ऑक्टोपस को, मतलब स्पाइडरमैन नो वे होम के, तो वो डॉक्टर ऑक्टोपस जो है वो स्पाइडरमैन 2 के विलन थे, ये भी एक साइंटिस्ट थे और कुछ एक्सपेरिमेंट के दरमियान कुछ ऐसा हो जाता है कि वो हीरो से विलन बन जाते हैं। और इसके बाद आई थी स्पाइडरमैन 3 2007। ये एक ग्रैंड लेवल की फिल्म थी, मतलब इसका बजट भी उस वक्त बहुत बड़ा बजट था कि आज मतलब 2022 में भी इतने बजट की फिल्में नहीं बनती है, उतनी 2007 में इतने बड़ी बजट पे ये फिल्म बनी थी। और मेरे हिसाब से ये film one of the best film थी मेरी, मैंने ये कई बार रिपीटेड देखी है। अब ये तीन फिल्म बनने के बाद चौथी फिल्म बनने वाली थी स्पाइडरमैन 4, लेकिन फिर उन्होंने उस फिल्म को कैंसिल किया और इन्होंने एक अलग यूनिवर्स क्रिएट किया। जुलाई 2012 में आई थी द अमेजिंग स्पाइडरमैन, जिसमें भी कैरेक्टर जो रहता है वो भी पीटर ही रहता है, लेकिन यहाँ पे अभी जो कहानी है वो बिल्कुल ही डिफरेंट हो जाती है। मतलब जब ये फिल्म आई थी तब मैं ये सोच रहा था कि क्यों ये इस कहानी को आगे नहीं बढ़ा रहे, मतलब जो 3 थी उसको ही आगे क्यों नहीं बढ़ाया, वही कैरेक्टर्स या एक्टर्स को लेके, चलो एक्टर्स चेंज कर लेते लेकिन वही कैरेक्टर्स को लेके क्यों नहीं बढ़ाया। अभी इसका रीजन जो है वो आपको मिलेगा स्पाइडरमैन नो वे होम में। तो 2012 की ये आपने अगर अमेजिंग स्पाइडरमैन देख ली है तो इसके बाद वापस आई थी अमेजिंग स्पाइडरमैन 2 जो 2014 में आई थी। तो ये बैक टू बैक आप दो फिल्में देख लीजिए और इसके बाद आप वापस अपने MCU के स्पाइडरमैन नो वे होम पे आ जाइए। अभी Doctor Strange in the Multiverse of the Madness देखने से पहले मैं आपको सुझाव दूंगा, आप एक्समैन सीरीज जो है, एक्समैन सीरीज की कोई एक फिल्म, मतलब जो फर्स्ट एक्समैन सीरीज फिल्म आई थी वो भी आप देख लोगे तो भी चलेगा। और अगर आपने अगर एक्समैन सीरीज को देखा ही नहीं है और आप मार्वल्स यूनिवर्स जैसी कोई सीरीज आपको देखनी है तो आप एक्समैन की पूरी सीरीज देख लीजिएगा। तो उसके ऊपर एक प्रॉपर डेडिकेटेड वीडियो चाहिए तो आप, लेकिन एक्समैन की एक कोई तो फिल्म यार, फर्स्ट फिल्म एटलीस्ट जो 14 जुलाई 2000 में ये रिलीज हुई थी वो आप देख लीजिए। और इसके बाद आप Doctor Strange in the Multiverse of Madness देखिए, क्योंकि उसका एक अहम कैरेक्टर एक्समैन सीरीज का, जिसका मैं रिविलेशन नहीं करना चाहता हूँ, उसका इस कहानी में थोड़ा सा सहभाग है। और इसके बाद आएगी 8 जुलाई 2022 को थॉर लव एंड थंडर, वो देख लीजिए। अगर ये वीडियो आप थॉर लव एंड थंडर देखने के बाद देख रहे हो तो जितनी भी फिल्में स्टार्टिंग से आपकी मिस हुई है वो आप देख लीजिए, तो आपको जो बीच में के कनेक्शंस जो आपको समझ नहीं आ रहा होगा ना, कोई कोई कहानी का ऐसा कि इसमें क्या छूटा क्या नहीं, वो आपको पता चलेगा।
अब इसके बाद जो मूवी आती है, इस मूवी का नाम है ब्लैक पैंथर वकांडा forever. Black Panther Wakanda forever हालांकि ओरिजिनल ब्लैक पैंथर और avengers एंड गेम का सीक्वल कहलाई जा सकती है, लेकिन जैसे कि अगर आप हार्डकोर marvel फैंस हो तो आपको पता ही होगा कि चैडविक बोसमैन, जिन्होंने ब्लैक पैंथर में लीड रोल प्ले किया था, उनकी कोलोन कैंसर की वजह से मौत हो चुकी थी। इसी वजह से इस फिल्म की जो पहले कहानी लिखी गई थी, इस कहानी में बदलाव करके स्टार्टिंग में यह दिखाया गया कि हमारी कहानी का जो मुख्य नायक है यानी ब्लैक पैंथर है वो मर चुका है, अब इसके बाद उसकी गद्दी पे आके बैठेगा कौन। और इसी सवालों को खोजते हुए जब आप इस फिल्म में आगे बढ़ते हो तो एंड में आपको इसका जवाब मिलता जरूर है और मिलने के बाद आपको बहुत ज्यादा खुशी भी फील होएगी। और इसमें एक अंडर वाटर विलन की एंट्री यूनिवर्स में होती है। और इसी फिल्म के साथ खत्म होता है Marvel Cinematic Universe का फेज 4, जो हालांकि अब तक के फेज में सबसे वीक फेज माना गया। और इसके बाद शुरुआत होती है Marvel Cinematic Universe के फेज 5 की। और फेज 5 की सबसे पहली मूवी आती है Ant-Man and the Wasp Quantumania. अब जैसे कि आपने एंटमैन एंड द वॉस्प में देखा था कि हमारा जो एंटमैन है वो क्वांटमेनिया से वापस आ चुका है और जो वॉस्प की मां है वो भी क्वांटमेनिया से बाहर आ चुकी है। तो इस बार कुछ ऐसा घटता है कि हमारे जो सारे किरदार है वो क्वांटमेनिया में चले जाते हैं और वहां पे एंटमैन और उसकी फैमिली का पाला पड़ता है एक खतरनाक विलन से। इस विलन का नाम है Kang the Conqueror. Kang the Conqueror आने वाली Marvel Cinematic Universe की जो avengers की मूवीज आने वाली है उसका मेन विलन रहने वाला है। और कैंग की सबसे बड़ी खासियत यही रहती है कि वो टाइम पे काबू पा चुका है, यानी वो समय के साथ खिलवाड़ कर सकता है, कोई भी समय में जाके वो हमारे हीरोज के साथ फाइट कर सकता है और पूरी दुनिया को तबाह कर सकता है। तो इसके बाद आती है गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी की आखिरी film Guardians of the Galaxy part 3। ये फिल्म हालांकि पर्सनली मुझे इतनी ज्यादा अटैच नहीं कर पाई जितनी फर्स्ट और सेकंड अटैच कर पाई थी। पता नहीं कहीं पे रॉकेट के किरदार को बहुत अच्छे से एक्सप्लोर इस फिल्म में जरूर किया गया है, लेकिन ओवरऑल बाकी के जो गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी के कैरेक्टर्स हैं उनकी तरफ फोकस थोड़ा कम हो गया है और इस वजह से ये फिल्म पहली दो फिल्म के कंपैरिजन में मुझे इतनी एंटरटेनिंग नहीं लगी। लेकिन एक बोलते हैं ना, डूबती नैया को एक लकड़ी का सहारा के तौर पे ये फिल्म नजर आती है और जो Marvel Cinematic Universe का पुराना जो बेकार रिकॉर्ड था उस रिकॉर्ड को संभालने का काम ये फिल्म अपने कंधे पे लेती है। और इसके बाद 10 नवंबर 2023 में आती है MCU के हिस्ट्री की सबसे बड़ी डिजास्टर फिल्म द मार्वल्स। ये फिल्म हालांकि कहा यह जाता है कि उस वक्त राइटर स्ट्राइक चल रहा था, एक्टर स्ट्राइक चल रहा था, इसलिए प्रमोशन के लिए एक्टर्स को बाहर नहीं निकलने मिला, इस वजह से ये फिल्म फ्लॉप हुई या इस वजह से इस फिल्म को प्रॉपर ओपनिंग नहीं लगी। लेकिन पर्सनली कई सारे लोगों ने ये फिल्म देखने के बाद लोगों को ये लगा ये MCU की हिस्ट्री की सबसे वीकेस्ट फिल्म थी। मतलब क्रिटिकली भी इस फिल्म को एक्लेम नहीं मिला और कमर्शियली भी ये फिल्म पहली फिल्म थी MCU की जो फ्लॉप साबित हुई। अब हालांकि द मार्वल्स आप डायरेक्ट देखने जाओगे तो आपको कई सारी चीजें समझ नहीं आएगी, फॉर एग्जाम्पल मिस marvel की एंट्री इस फिल्म में कहां से हुई, तो इस मिस marvel को समझने के लिए आपको उसकी पहले की सीरीज मिस marvel देखनी पड़ेगी। और ऐसा ही फेज 4 और फेज 5 में होते जा रहा है कि कई सारी Marvel Cinematic Universe की सीरीज आ रही है और उन सीरीज को देखे बगैर अगर हम फिल्म्स देखते हैं तो कई सारी चीजें समझ में नहीं आती है। तो इसी को मद्देनजर रख के मैंने अगला वीडियो प्लान किया हुआ है। उस वीडियो में मैं मूवीज के साथ साथ कौन कौन सी सीरीज भी आपको देखनी चाहिए और कौन सी सीरीज कौन से मूवी के साथ कनेक्टेड है उसका भी इन डिटेल जानकारी जरूर दूंगा। इसके बाद 2024 में आने वाली है सबसे धमाकेदार एकमात्र MCU की फिल्म डेडपूल एंड वुल्वरिन। तो डेडपूल जो आपको पता है कि एक्समैन सीरीज का हिस्सा था और वुल्वरिन तो एक्समैन सीरीज का मेन हीरो रहा है, तो ये दोनों क्या MCU में आएंगे नहीं आएंगे इसके ऊपर बहुत जमाने से डिबेट चल रहा था। लेकिन डिज्नी ने जब से एक्समैन के राइट्स लिए हैं उसके बाद उन्होंने सोचा कि डेडपूल जो एक्समैन सीरीज का सबसे कामयाब कैरेक्टर रहा है उसी कैरेक्टर को और वुल्वरिन को लेके उन्होंने ये फिल्म लॉन्च की और 2025 में ये एकमात्र MCU की फिल्म आने वाली है और जो मुझे लगता है पर्सनली पुरानी कई सारी फिल्मों के रिकॉर्ड तोड़ने में कामयाब होने वाली है। और जो बोलते हैं ना MCU अभी नीचे गिरता जा रहा है, उसको एक ऊंचाई देने का काम ये फिल्म जरूर कर सकती है, क्योंकि इसका ट्रेलर बहुत ज्यादा एंटरटेनिंग और सरप्राइजिंग लगा। अब इसके बाद की जितनी भी मूवीज आ रही है ना, इन मूवीज की रिलीज डेट बताई गई है, लेकिन मैं आपको कंफर्मेशन 100% नहीं दे सकता हूं, क्योंकि जैसे अभी हाल फिलहाल में राइटर स्ट्राइक, एक्टर स्ट्राइक हुआ था, ऐसा कुछ चीजें हो जाती है तो फिल्में कभी-कभी डिले हो जाती है। लेकिन फिलहाल जो अभी मार्वल्स ने बताई हुई रिलीज डेट से उसके अनुसार मैं आपको आगे की फिल्मों के बारे में बताऊंगा। इसके बाद 14 फरवरी 2025 को आने वाली है Captain America Brave New World. अब आप सोचोगे यार कैप्टन अमेरिका का एंड तो है avengers एंड गेम में हुआ था, लेकिन उसको कंटिन्यूटी किया गया है एक डिज्नी की सीरीज में। अब वो कौन सी सीरीज है अगली वीडियो में आपको पता चलेगा, लेकिन उसका जो मेन हीरो है वो इस फिल्म का मेन हीरो रहने वाला है और ये कहानी को आगे बढ़ा के लेके जाएगा। अब इसमें क्या-क्या होता है वो देखना बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा। क्या इसमें हमारा जो पुराना कैप्टन अमेरिका है यानी क्रिस इवेंस वो देखने को मिलेगा या नहीं, ये एक सस्पेंस वाली बात है। ये जब फिल्म आएगी तभी हमें पता चलेगा। और इसके बाद Marvel Cinematic Universe के फेज 5 की आखिरी मूवी आने वाली है, जिस मूवी का नाम है थंडरबोल्ट्स। हालांकि ये थंडरबोल्ट्स जो है ये एक सुपर हीरो नहीं है बल्कि एक एंटी हीरो है लाइक Venom. भी आपके दिमाग में आ रहा होगा यार इन्होंने अभी तक पूरी वीडियो में Venom का जिक्र क्यों नहीं किया, क्योंकि मेरे भाइयों Venom जो है वो MCU का हिस्सा नहीं है, लेकिन थंडरबोल्ट जो है वो MCU का हिस्सा है। Venom MCU का हिस्सा क्यों नहीं है उसका पूरा एक्सप्लेनेशन मैंने ये वीडियो में दिया है, तो इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आप Venom के लिए जरूर से देख सकते हैं। खैर आते हैं मेन मुद्दे की तरफ। थंडरबोल्ट जो है ये एक एंटी हीरो कैरेक्टर रहने वाला है, या इसको आप विलेनियस कैरेक्टर भी बोल सकते हो, क्योंकि ये Captain America Brave New World का मेन विलन रहने वाला है और इसी फिल्म के साथ साथ फेज 5 खत्म होने वाला है और उसके बाद आएगा फेज 6। अब फेज 6 की 4 फिल्में अनाउंस हो चुकी है।
और तीन फिल्मों के ऊपर काम चल रहा है, लेकिन उसका रिलीज डेट और कब तक रिलीज होंगे उसका कंफर्मेशन नहीं मिला है। तो जैसा जैसा मुझे अपडेट मिला है उसके हिसाब से मैं इस वीडियो में आपको बता देता हूँ। फेज सिक्स की सबसे पहली मूवी आने वाली है द फैंटास्टिक फोर। अब द फैंटास्टिक फोर, पुरानी जितनी भी फैंटास्टिक फोर की मूवी आई है उसका इस मूवी के साथ कोई कनेक्शन नहीं रहने वाला है, तो वो मूवीज देखने की जरूरत आपको इस फिल्म के लिए बिल्कुल नहीं पड़ने वाली है, क्योंकि इस फैंटास्टिक फोर में सारे कैरेक्टर्स जो है वो नए रहने वाले हैं। जैसे कि आपको पता ही है कि पुरानी फैंटास्टिक फोर में क्रिस इवेंस ने एक बहुत अहम रोल निभाया है और वही क्रिस इवेंस हमारे MCU में ऑलरेडी कैप्टन अमेरिका का रोल निभा चुका है, तो ये पॉसिबल ही नहीं है कि वो फिल्म्स के कैरेक्टर्स को लेके इस फिल्म को कंटिन्यूटी रख सके। इसके बाद 7 नवंबर 2025 को आने वाली है फिल्म ब्लेड। आप ब्लेड नाम सुन के आपको पुरानी marvel की एक ट्रायोलॉजी याद आई होगी, ब्लेड ट्रायोलॉजी। तो उन तीन मूवीज का इस मूवी के साथ कोई कनेक्शन नहीं है, वो ट्रायोलॉजी इंडिविजुअल थी, ये एक अलग यूनिवर्स का ब्लेड कैरेक्टर रहेगा। हालांकि आगे जाके अगर MCU उस ब्लेड कैरेक्टर को इसके साथ कुछ कनेक्ट करे तो पता नहीं, लेकिन फिलहाल इस फिल्म के लिए आपको पुरानी ब्लेड फिल्म देखने की जरूरत नहीं है। और उसके बाद फर्स्ट मई 2026 को आने वाली है Marvel Cinematic Universe की एक धमाकेदार फिल्म। इस फिल्म का नाम रहेगा avengers 5। फिलहाल इसका नाम avengers 5 दिया गया है। पहले इस फिल्म का नाम कैंग्स डायनेस्टी ऐसा कुछ था, अब पता नहीं आगे जाके इस फिल्म का नाम यही रहने वाला है या चेंज होगा, लेकिन फिलहाल के लिए हम इसको एवेंजर 5 के तौर पे जानेंगे। और इसके बाद 7 मई 2027 को आने वाली है इसी एवेंजर 5 का सीक्वल, जिसका नाम रहने वाला है एवेंजर सीक्रेट वॉर्स। अब इसके बाद 2027, 28 या 29 तक कुछ फिल्में इन्होंने प्लान की हुई है, लेकिन उनकी प्रॉपर ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुई है। जस्ट उन फिल्मों पे काम चालू है, इतना मार्वल्स की तरफ पता चला है। और उसमें की पहली फिल्म रहने वाली है स्पाइडरमैन का अनटाइटल्ड सीक्वल, मतलब वो नो वे होम का शायद सीक्वल रहेगी, लेकिन उसकी एग्जैक्ट डिटेल नहीं बताई गई है। उसके बाद Shang Chi and the legend of the ten rings का सीक्वल आने वाला है, इसका नाम क्या है वो भी नहीं पता है, आप उसको शैंग ची पार्ट 2 करके समझ सकते हो। और ये भी आएगा तो मेरे ख्याल से बहुत ही धमाकेदार रहेगा, क्योंकि इसका फर्स्ट पार्ट हालांकि कोरोना की वजह से खास ऑडियंस जमा नहीं कर पाया, लेकिन जितने भी लोगों ने देखा उन सब ने उस पार्ट की बहुत ज्यादा तारीफ की थी। और उसके बाद आने वाली है एक धमाकेदार फिल्म अनटाइटल्ड एक्समैन का पहला फिल्म। मतलब एक्समैन सीरीज क्या है अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता दूं, आप डेडपुल एंड वुल्वरिन देखने से पहले मेरी ये वाली वीडियो देखिए, इसमें एक्समैन की सारी मूवीज कौन सा सीक्वेंस में देखनी है वो भी मैंने एक्सप्लेन किया है, और शायद उन मूवीज का ये मूवी के साथ कनेक्शन हो सकता है। अब एग्जैक्टली कनेक्शन है या नहीं है वो नहीं पता है, जब ये फिल्म प्रॉपरली अनाउंस होगी तभी हमको पता चलेगा। और इसके अलावा भी कई सारी मूवीज और सीरीज अनाउंस की गई है या उनका भी सीक्वेंस आपको जानना है तो आप मुझे नीचे कमेंट करिए, अगला वीडियो मैं उसी के ऊपर बना रहा हूं, आपको उसमें और क्या-क्या एड ऑन चाहिए मैं आपकी फरमाइश के हिसाब से वो वीडियो जरूर से बनाऊंगा। तो चलिए गाइज, यही रहा हमारा How to watch Marvel Cinematic Universe in order phase 1 to phase 6। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर फर्स्ट टाइम चैनल को सब्सक्राइब करना। अब मिलते हैं और एक ऐसी वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।